सभी दीदियों को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel की तरफ से नव वर्ष की शुभकामनाएं। आशा करती हूँ दीदी कि आप लोग पंचसूत्र का पालन जरूर करती होंगी। जी हाँ, जैसे कि मैंने हर वीडियो में आपको बताया है, इस वीडियो में भी बताती हूँ पंचसूत्र हमारे कौन से हैं। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार और समय से ऋण वापसी और समय से लेखा जोखा। इन पांच सूत्रों का दीदी अगर आप पालन करेंगी तो आपका समूह कभी नहीं टूटेगा। जी हाँ, हमारे समूह का नींव क्या है? पंचसूत्र। इस सूत्र को हम लोग पालन करके समूह में ज़्यादा से ज़्यादा लोन पा सकते हैं और अपने समूह को आगे ले जा सकते हैं। तो आप लोग पंचसूत्र का पालन करके बैठक किया कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेकर अपने आप को आगे बढ़ाइए। जी हाँ, गरीबी को दूर भगाइए। जैसा कि मैंने इस वीडियो में दिखा रखा है, दीनदयाल अन्त्योदय योजना राष्ट्रीय आजीविका मिशन क्या है। जी हाँ, आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक तरफ। जी दीदी, ऑनलाइन आवेदन आप लोग कर सकती हैं। राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, जी हाँ, दोनों ही आजीविका मिशन है। कुछ दीदियों शहरी के लिए है और कुछ दीदियों ग्रामीणों के लिए है। तो आइए बताते हैं पूरा विस्तार से। दीनदयाल अन्त्योदय योजना, जी हाँ, दीनदयाल अन्त्योदय योजना की शुरुआत भारत सरकार द्वारा देश के ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के गरीबों को कई प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए की गई है। इस योजना के अंतर्गत गरीबी के कौशल विकास और आजीविका के अवसर में वृद्धि कर गरीब लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान कर उनकी गरीबी के, जी हाँ, गरीबी को दूर करना है। यह योजना शहरी, जी हाँ, यह योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन और ग्रामीण, जी हाँ, और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का एकीकरण है। मेरी बहनों, ध्यान से आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से, आपको इस वीडियो के माध्यम से इससे जुड़ी सभी जानकारियां प्रदान करने जा रहे हैं। आप इस वीडियो को दीदी अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आपको पूरा चीज़ समझ में आएगा। राष्ट्रीय आजीविका मिशन, दीनदयाल अन्त्योदय योजना मिशन, जी हाँ, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, दीनदयाल अन्त्योदय योजना 2021 का उद्देश्य, जी हाँ, दीनदयाल अन्त्योदय योजना 2021 योजना का कार्यान्वयन राष्ट्रीय आजीविका मिशन 2021 के मुख्य तथ्य, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की प्रमुख प्राथमिकताएं।
दीनदयाल अन्त्योदय योजना 2021 की दस्तावेज और पात्रता। दीनदयाल अन्त्योदय योजना 2021 ऑनलाइन आवेदन कैसे करें? जी हाँ दीदी, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको हम ये बताएँगे कि आप कैसे ऑनलाइन आवेदन कर सकती हैं। राष्ट्रीय आजीविका मिशन इस योजना को, जी हाँ, राष्ट्रीय आजीविका मिशन इस योजना को दो भागों में बांटा गया है। पहला ग्रामीण भारत के लिए, जी हाँ, ग्रामीण महिलाओं के लिए, ग्रामीण भारत के लिए तथा दूसरी शहरी भारत के लिए, जो शहर में रहने वाली दीदियां हैं उनके लिए। दीनदयाल अन्त्योदय योजना के रूप में नामित शहरी घटक को आवास और शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय एच यू पी ए द्वारा कार्यान्वयन किया जाएगा। और दीनदयाल उपाध्याय, जी हाँ, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना में ग्रामीण घटक का कार्यान्वयन ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा किया जाएगा। दीनदयाल अन्त्योदय योजना मिशन, इस योजना के अंतर्गत शहरी क्षेत्रों में प्रशिक्षण केंद्र SHG संवर्धन और बेघर लोगों को अस्थायी आश्रय दिया जाएगा। इसके मतलब है कि बेघरों के लिए घरों का निर्माण तथा निजी तथा सामूहिक सूक्ष्म, जी हाँ, सूक्ष्म निर्माण के लिए सड़क, सामान बेचने वालों के लिए कूड़ा बीनने वालों और जी हाँ, कूड़ा बीनने वालों आदि शहरों में रहने वाले निर्धनों के लिए रोजगार के अवसर तथा इनकम बढ़ाने का उपाय केंद्र सरकार द्वारा उपलब्ध कराए जाएंगे। इस राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत शहरी क्षेत्रों के, जी हाँ, शहरी क्षेत्रों के लिए दीनदयाल उपाध्याय अन्त्योदय योजना के अंतर्गत सभी चार हजार इकतालीस शहरों और कस्बों को कवर कर पूरे शहरी आबादी को लगभग कवर किया जाएगा। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, इस मिशन के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों के सामुदायिक संस्थानों के जरिए गरीब लोगों को आजीविका के विभिन्न स्रोतों को उपलब्ध कराना और ग्राम क्षेत्रों के गरीब लोगों की गरीबी दूर करना। इस योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों के 10 लाख लोगों को, जी हाँ, 10 लाख लोगों को प्रशिक्षित किया जाएगा। केंद्र द्वारा प्रायोजित इस कार्यक्रम को राज्यों के सहयोग से लागू किया जाएगा। इस मिशन को 2011 में लॉन्च किया गया था। यह राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन उनतीस राज्यों, जी हाँ, उनतीस राज्यों और पाँच केंद्र शासित प्रदेशों के पाँच सौ छिहत्तर जिलों के अंतर्गत चार हजार चार सौ उनसठ प्रखंडों में लागू किया गया है। वित्त वर्ष, जी हाँ, वित्त वर्ष पहले वर्ष में 2017-18 में एक दशमलव अट्ठाईस लाख ग्रामीण युवाओं को प्रशिक्षण प्रदान किया गया और इनमें से उनहत्तर हज़ार तीन सौ बीस युवाओं को बेहतर पारिश्रमिक वाले स्थानों पर रोज़गार मिला। दीनदयाल अन्त्योदय योजना 2021 का उद्देश्य, जैसे कि दीदी, जी हाँ, जैसे कि दीदी आप लोग सभी जानती हैं कि देश के ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के गरीब लोग आर्थिक रूप से कमज़ोर होने के कारण मजदूरी करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं और बहुत से गरीब लोगों के पास को आय का कोई स्थिर साधन ही नहीं है। इस सभी दशाओं, जी हाँ, इस सभी दशाओं को देखते हुए केंद्र सरकार ने इस दीनदयाल अन्त्योदय योजना 2021 को आरंभ किया है। इस योजना के ज़रिए शहरी गरीब परिवारों की गरीबी और जोखिम को कम करने के लिए उन्हें लाभकारी स्वरोजगार और कुशल मजदूरी रोज़गार के अवसर का उपयोग करने में सक्षम करना, जिसके परिणाम स्वरूप मज़बूत जमीनी स्तर के निर्माण से उनकी आजीविका में स्थायी आधार पर सराहनीय, जी हाँ, सराहनीय सुधार हो सके। इस एन आर एल एम दो हज़ार इक्कीस के माध्यम से गरीब, जी हाँ, माध्यम से ग्रामीण गरीबी समाप्त करना तथा आजीविका के वृद्ध, जी हाँ, आजीविका के विविध स्रोतों को प्रोत्साहन प्रदान करना है। आज की वीडियो में दीदी बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। आप लोग जुड़े रहिए आजीविका मिशन से। जी हाँ, एनआरएलएम द्वारा जो समूह चलाई जा रही है, एनआरएलएम संस्था द्वारा, आप लोग समूह से जुड़ी रहिए और गरीबी को दूर हटाइए। इस समूह से जुड़ के आप कई प्रकार के रोजगार कर सकते हैं, जो मैंने अपने वीडियो के थ्रू कई रोजगारों के बारे में भी बता रखा है। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। आज के वीडियो में दीदी बस इतना ही। धन्यवाद।